पूर्पाशद विनो टिटोरिया के परिवार में नव दंपत्ति को शादी की शुब कामनाई देने पूर्व सीं भुपेंदर सिंग हुड़ा आज करनाल पहुचे यहां उन्होंने पूर पार्षद विनो टिटोरिया के बेटे की शादे की बधाई देते हुए लंबी उम्र की काम ना की इसके बाद पूर्व सीएम भुपेंदर सिंग हुड़ा ने पतरकारों के सवाल के जवाब देते हुए दिल्ली चुनावों पर बोलते हुए कहा कि कॉंग्रेस को इस पर मन्थन करना चाहिए जो कॉंग्रेस की एक भी सीट नहीं आई है क्योंकि आगे देश को कॉंग्रेस की जरूरत है उन्हेंने कहा कि हिसार के नेता उमेद सिंग लोहान के कॉंगर्स में शामिल होने से पार्टी को मस्बूती मिलेगी और अन्ये पार्टियों के नेता भी उनके संपर्त में हैं जो भी कॉंगर्स पार्टी ज्वाइन करेगा उसको पूरा मान और सम्मान दिया जाएगा इस मोके पर कॉंग्रेसी नेता करंट सिंग दलाल पूर विधान समा स्पीकर कुलदीप शर्मा, कॉंगर्स के संयोजक सर्दार तिकलोचन सिंग अर्विन माननीचू, हरी राम के अलावा अन्य कॉंग्रेसी नेताओं के सासा शेहर के गनवान ये व्यक्ति भी मोजूद रहें देखे समाचार एक्सप्रेस की एक खास रिपोर्ट वो मन्तन अब करना थी एक कॉंगर्स को तुकि आज देश को कॉगर्सी दुरूरत है अर्विन माननीचू के मेरा नेका बोट प्यान है आपर से में तो इनों ने पर सो टेलिफोन के गहा था कि मैं आप देखे सकता मैं आज पहुंचे हैं और सभी महले बाचों की दराप से मौन का थे दिल ने सब्सक्राइब जे बीडी बंक्वेट्स लाए हैं राइख शेर और सब्सक्राइब करें घंडेवाद